चलो बात करते हैं सेकंड लेक्षर इंडा इंट्राशनल टैक्सेशन का चानरीजे हमने बात किया कि जब भी कोई कंपनी उसके किसी भी असोसियेटेड एंटरप्राइजेस के बीच में कोई ट्रांजक्शन इंटर करती है जहां पर आइदर वन आप दो पार्टी और बोट द इसे केस में हम जो इंकम अराइस होरा इंटरेशनल ट्रांजक्शन से बात इंकम वेड़ कालकुलेट बाइट टेकि इंटो कंसेरेशन दी आंप्स, लेंथ, प्राइस, होता क्या है कि आप एक कंट्री दूसरी कंट्री में अगर कोई असोसियेटेड इंटर्पाइस के साथ ट्रांजेक्शन करती है और इंकम टैस्के रेट्स वर्डवाइड अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग है इसमें कोई कंसेंस का सवाली नहीं आता अपनी कंट्री अपनी एकोनामिक इसाफ से कितने टैक्स के लेट करने के वो सोचती और उसकी इसाफ से फिर कम जादा इ तो ऐसी कभी भी प्रैक्टिस की जाती है कि ज्यादा टैक्स रेट वाले जो कंट्री है उसके जो लोग है उसके जो असेसिज है वो खुद का इंकम ऐसे जगा पर आवर्ड करना चाहते जहां पर इंकम डैस कंपे करना पड़े जो है वो बोल रहा है वो बोल रहा है कि अगर यह ट्रांजेक्शन अगर यह असोसेटेड इंटरप्राइज के साथ ना करते और किसी थर्ड़ पार्टी के साथ करते जिसके साथ इनका कोई संबन ना होता तो ऐसे केस में इन लोगों ने जो ट्रांजेक्शन क्या होता डेट वूर्टी आइट समधिफरेंट प् बेशते हो और असे इंटरपाइस को पाच आर के गुड़्स बेशते हो तो इसे केस में इन सारी चीज़ों को अंच्छ प्राइस चार्ज किया वह अगर अलग है तो फिज़ डिफरेंस है उतना आपने कम-कम दिखा तो वह हम लोग इंकम में अड़ करेंगे इस वरी इंपर्टन कि आपने ट्राइसिंग किस प्राइस पेंटर किया और उस ट्रांजेशन की आम्स प्राइस क्या थी वह ड अंट्रोल्ड प्राइस मेथड यह काप मेथड कंपरेंबल अंचंटर्ल प्राइस मेथड यह कर दिख को मेथड़ इसके बाद है comparable uncontrolled price method के बाद है, reseal price method and so on, other methods will follow, यह कप method अपनी हो चुके है, हम uncontrolled transaction की price से start करते है और उस uncontrolled transaction की price को, यह control transaction के जो functional differences से उसके सबसे adjust करते है अगर uncontrolled transaction, अगर with warranty और यह without warranty है, तो यह uncontrolled भी अगर without warranty होता तो क्या होता यह uncontrolled delivery उसके घर पे जाके दिए, control की delivery जो है वो, let's say factory gate से दिए अपने तो uncontrolled का नाचली price जादा है, लेकिन control का अगर add factory gate अगर delivery दिए है, अमर लब manufacturers factory तो इसको भी अगर manufacturers factory अगर दिए तो क्या rate आता, उसके साबसे जो price adjust करते चलेंगे, uncontrolled की price को इसके functions के साबसे adjust करते चलेंगे, इनके functions पे वो price लाएंगे, और फिर भी अगर price match नहीं होते तो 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 देन there is a adjustment, ठीक है, और उस adjustment काम करेंगे, तो आम स्टेंग प्राइस करने का पहला, जो method है, that is comparable uncontrolled price method, second is resell price method, आईए, resell price method, है क्या आपके सामने, पहले का notes है क्या, yes, चलो register में heading दे दो, resell price method, method two, resell price method, जान रिजे, logic कुछ इस तरह से, मैंने purchases किया latest से, सामने वाले parties से, जो सामने वाले party वो मेरी associated enterprise है, तो associated enterprise से जो purchases करूँगा, तो मैं higher value पर दिखाने की कोशिश करूँगा, हजार रुपे में मैंने goods purchase करके दिखाए, उसके हजार रुपे तो मैंने उसको दिये, उसका 200 का transportation लगा, 100 रुपे का insurance लगा, मेरा मेरा profit add किया, और बाकी की मिसले इस खर्चे लग गये, फिर भी मैंने सामने वाले को 1100 में बेचा, इतनी सारी cost incur करके भी मैं 1100 में बेच रहा हजार रुपे के goods, how is it possible, इसकी वोईसे डाउट है न, कि इसका हजार रुपे का जो दिख रहा है, वो रियालिट में इसकी आमसलें प्राइस हजार रुपे नहीं थी, उसकी प्राइस हजार रुपे होगी, इसकी उसकी उसने बात में 1100 में बेचा, तो अगर हजार रुपे कर उसकी रियल प् तो उसने ये सारे करचे इंकर करके सत्रा साटरा सो में बेचना चाहता, बटिब स्टिल ही इस हैपी इन सेलिंग इस गोड्स अट रुपे होगी, उसने पर्चेस हायर वल्ली पे निसरली दिखाया हुए, और जिसको आपने को कम करने का, येस देखिए, स्टेपन, रिसल प पर देखिए, जो पर पर आपने गोड्य इस देखिए, तो आपने जो जो चुलिख पर देखिए, उसके बार जो हम ने जो बेचे झाल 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 हमने कि जो तरह सो रुपे को और लेट से गया रहा सो रुपे को बेचा रहं राधर तरह सो को नहीं है शाड़ुए गयारा सो को जिए न DOM अब दान दो, such resale price is reduced, such resale price is reduced by normal gross profit margin accruing to the enterprise from purchase and resale of the similar goods in comparable uncontrolled transaction. If there is no comparable uncontrolled transaction, then take the gross profit of an unrelated person from purchase and resale of similar goods. चिक हो कुछ काम का नहीं. profit minus करने का इतना जान में रखने का. step no.2 के side में लिख दो, less profit. step no.2 के side में लिख दो, single word में, less profit. step no.3 then reduce the expense is incurred by the enterprise in connection with purchase of the property. step no.3 के side में लिख दो, less other expenses in cut after purchase. step no.4 the price you arrived at in step 3 is adjusted to account for the functional differences in international transaction and comparable uncontrolled transaction which could materially affect the gross profit margin in the open market. point no.4 के side में लिख दो, functional differences. functional differences में लिख देलिए अब दू गुट्स काहा पे थी एक सेटर बाकी की चीज़े इंशूरंस था नहीं था अग्जेस्टर प्राइवड इंस्टेपोर इंस्टेपोर इस आम्सलेंद प्राइस अब धान दो आईसे समझो एक्स लिमिटेड उसे है उसने य लिमिटेड जो इंडियन कंपनी है इसको कुछ गूर्स बेचे य लिमिटेड हैसोल इस गूर्स इन इडिया तो इकस्टरवर यह इसकी जो प्राइस है वह है रिसेल प्राइस अब यह रिसेल प्राइस जो है इस रिसेल प्राइस में इसका प्रॉफिट भी है यस पर्चिस के बाद के बागी के एक्समेंसेज भी है और कुछ फंक्शनल डिफ्रेंसेज भी इन तीन चीज़ों को अगर आप अगर आप अगर आप अगर आप अगर आप अगर आपको वाइ लिम्टेट को रियालिटी में गुड्स कितने रुपीस को आए थे आपको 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 प्रिंट करके आए भिलिए एकर आपको आपको परेंट करके आए बिलिए एकना आइसर बात में देखो टेट्रापक आस्ट्रिया फोर्स 30% शिएर अब अल्फा लावल इंडिया लिमितेड तो देखो टेट्रापक यह अस्ट्रुलिया कंपणी है और अल्फा लेवल कोंसी है इंडिया कंपणी है पुना में है कि अल्फा लावल काप है है कासार वाड़ी पते अल्फा लवाल अरे बोद बड़ी कंपनी है ओल्ड मुंबे पुने हायो कोने के राइट एंड लेफ एंड साइड को जाते टाइम कासार आवड़ी के उदर इंपरी के पहले है उदर भी है क्या मेरे को पता है क्योंकि हम लोग जाते ना आर्टिकल्शिप को और इड को फिम्परी चेंजवर्ट तो दर दिखती लेफ एंड साइड को कंपनी हाँ जो को नहीं दिख रही हो तो इदर दिखो हाँ टेट्रपक अस्ट्रिया होड्स थर्टी परसें शेर्स अलफ लावाल इंडिया लिमिटेड अब अलफा-लावाल इंडिय को इंपो को को अलफा लावल Komm pie असट्रो लिया कि टाव सिटरियोक्त फोग ज़ोने की मशीन होगी 126at टेट्राबक उसलिया से 2,900 पे इंपोर्ट किया एंद इस आर सोल्ड तो हयात रिजिंशी आट प्राइस आप तीन अजर पर इंट देखो यार 2,900 पे अमने पर्चेस किया और 3,000 को बेज डिरेक्ट 100 पे चार्ड किया मैंने देखो इप गुड्स पुचर पर्चेस पर 2,900 अर बिंग एबल तो सोल्ड at 3,000 तो शायद गुड्स दो आजार नव सुपे पर्चेस नहीं किये थे उसमें प्रावलोम है है रिसल प्राइस मेथर्ड रांदो रिसल प्राइस मेथर्ड हो गाटिस टान्चेस हूंग अ किया बुल राकान पर्चेस अंच्ट्र परिशेस कि पर उल्हा है हाई क्या पहला शीट हाई क्या कप में तरेना पाच में तरेना उदर हो कप में तरके साहिए सामने लिग दो सब्सक्राइब को से पिच पे मेथड सब कालकुलीशन अब आमसलेंद प्राइज दिया हुआ है पीज नमबर 6 पे वावा, मिलेगा क्या आज की जमाने में, मिल गया ना, very good, कप मेज़ड के सामने लगो, for purchase oblig sale transaction, for purchase oblig sale transaction, resale price मेज़ड के सामने लगो, for purchase transaction, for purchase transaction, क्योंकि purchase करके आपने रिसेल करने वाले ना, तो purchase transaction के लिए method यूज करेंगे, आप आओ, वापस, diagram draw करते हैं, आप भी diagram draw करते हैं, आपन को नहीं, अल्फा लवल, tetra pack, TP बोलू, is tetra pack, राइट, अल्फा लवल मतलब, AL, अब ये दोनों क्या है, I, A, अब इसने क्या purchase किया, येस, 1000, towel dispensers, add the rate क्या, add the rate 2900, क्या, each, add the rate 2900 each, अब बात को इस तरह से, tetra pack austria, hold 30 percent shares, half-lawal India limited, alpha-lawal India limited, imports 1000 toil dispensers, from tetra pack austria, at a price of, 1000 toil dispensers, 1000 toil dispensers, add the 2900, अब इसने सेल की, alpha-lawal ली किसको, हाइत रेकिस, ये hotel है, हाइत रेकिस, किटने रुपीस पे, 1000 doll dismissers 3000 per unit यह क्यारी से लेगा इसे question बनाया है तो फिजागरा बनाया है तो तो अब देडर अलफालावाल इंडिया लिमिट अज़ प्रोट समिल इंडियलिमिट अब दिन आप दो ताच बैलेट अब धन्दू एक ultimate industries करके एक दूसरी company है इस ultimate dispensaries से अल्फा लेवाल लिमिटेड ने similar toil dispensaries का order किया है और उसको किस को बेचा है अल्फा लेवाल ने आगे आज पालेस को यह भी होटल है अट अट ग्रास प्रफिट अट वेवल परसें नॉसरी प्रफिट कितना है वेल परसें नॉसरी प्रफिट अट पैक ऑस्ट्री ओफ़स अट्रापक ऑस्ट्री ओफ़स अट्री दिसकांट अटेन पर इन ट्रापक जो है ठापक ऑस्टाउ कंटी आपोल पर इन ट्रापक ऑस्ट्री ओफ़स्स अट्रॉर्प्रफिट रेष अल्त्रीमेट इन खंट परफिट इसकांट कि TetraPack ने discount दिया हुआ है कितना quantity discount 10 per unit either no quantity discount जब purchase ऐसे है यदर के purchase आगे जा रहे तर इदर के पर्चेस इदर जा रहा हैंगी, right? Tetra Pak, offers a quant discount of 10 per unit, whereas, ultimate discount does not offer a quant discount. Alfa Lauwa Limited India, incurred freight of Rubis 10 and customs of Rubis 25 per unit, in case of purchases made from Tetra Pak, उसके बाद, freight किरना है? 10 and custom to ticket 9 हो गया एंसर देखो मता मता चला जाएगा पूर कि कुछ लोग आये ना आये तो आएंसर के साथ देती आता उस ते घर पे अगर पढ़ने का रहेगा तो तुम लोग आये तुमने बुलाया तो हम भी चले आया जा इत्या खुन्नस मत दे यार अरे काई सम्वन्द काई खुन्नस जेता कुने कर मारा ठोड़ा ले लोग करना खुन्नस जेता तुकर दुश्काल बढ़ला आम जेगड़ा आजा हां कर दोड़़् आम जे कहाँ को मत धुश्के जेता आम पत्या तुमकाल कर दुन्नस जे खुन्नस जेगड़ा शोग मत दूपर अब दान दो यह लोग क्या बुलें आपको रिसेल प्राइस रिसेल सेल प्राइस से स्टाट करने का प्रॉफिट लेते हैं अगर आपको इस ट्रांजेशन का अगर प्रॉफिट दिया है अगर प्रॉफिट दिया है तो लेलो यह टॉइल डिस्पेंसर इधर से भी लेते और बात में इधर भी रिसेल करते हैं इधर भी रिसेल करते हैं यह प्राइस का आप लेलो और उसके बाद प्रॉफिट परसें इधर का दिया है सेम प्रॉफिट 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 प 3,000 3,001 unit का अगर में resale price बोलता हूँ और 12 टक का अगर में ना sales है profit है, minus 12% minus 12% लिया yes मतलब 2640 आया 2640 excluding profit में ना cost है और मैं 10 रुपे का खुद फ्रेट भी इनकर करता हूँ, minus 10 करो और 25 रुपे का custom duty भी इनकर करता हूँ ठीक है और उसी के साथ मेरे को 10 रुपे का अल्रेटी डिसकांट भी मिला है 10 रुपे का डिसकांट मिला है, और purchase price कम होनी चाहिए ना उसने अगर मेरे को दिया हुआ है, तो और 10 रुपे का डिसकांट मैनस करो कितने आई 2595 यही मेरी रियल purchase price है आज इन लोगने purchase price 2900 दिखाई 2595 मैनस 2900 305 रुपे एक पर एक unit को इन लोगने हाइर वर्ली पर दिखाई, मुल्टिप्लाइब एक हजर तोल्डिस्पेंसर तो कितने सी इनकम बढ़ना चाहिए 3,5,000 रुपे वापस सोचो, मेरा थिंकिंग देखो किस तरह से चानलाइज हो रहा है मैं कश्डिम को कुछ परफिर्टेश एक पर्टिकलर प्र परफिशा बैसंफे कर लिया और यह इतने इप्रेट वगर यह सब कुछ मैंने सेपरेटे लिंगर किया हुआ है इसको दू और 화장 नौ किया कि तो यह और बजिते स्कॉ्पाने का मैं इतने में पड़ा लग रहा है कि दो अजर नो सोच्वाइश के नहीं डू फैना का का रियल पर्चेसेस है आपने 2,900 इन्वाइस में दिख्रें लिगिन उसका रियल वर्थ कितना था यह आप सिंपले स्विचने क्याल सी है 2,900 प्लस बारा टक का प्लस दस रुपए प्लस पच्चिस रुपए यह और माइनस दस रुपए का लेट से डिसकाउट कितना 3 टू 77 इतने प्रैस में स्विचना चाहिथ तीन अधर पे खथोड़ी बेशता दम न्यूंत डो अजर नौश सका मर्डारी तिन अधर को बेचा और बाराटक के प्रॉपट भी भी नियए 2,900 और थी नजर के बीच में है के बारा टका प्रोफिट दस टका है 290 रुपे प्रोफिट होता है फिर आप बोल रहे हो कि मैं तीन अजर को बेचा बारा टका प्रोफिट भी कमाया मदलब हां तेरे को इतने तो अजर नोसी पे आई से दो गूर्स कुछ अलग प्रैस पे आये तो वो निकालने का प्रोफिट ऐसे बोलने का उसको हां तो निकल सकता हो चलेगा देवा एंसर चिक कुर एक बन हो गए किया इनलाग पाच्चा दरका प्रोफिट टूए इंक्रीस आइन से स्वाल करके दिया आपको ब्रावर याथ एक वसमे बार का नहीं आतना पाच्च पहीं हार रिसल प्रैसिक बाद लेलो समिस्टर्थ प्रावर टॉट यह पर पर अश्यवर प्राव प्रावर प्रावर झार ब्रावर? method 3, cos plus method. उदर लिख दो, उन्हें क्या, पाच method दिये थे, फर्स, जो पहला notes दिया था, उसमें, Cosmos method में लिख दो, for sale transaction, forward, sale transaction, अब दान्दो, simple चीज़ है, costing ही है, हम जब associated enterprise को sell करेंगे, X limited है, इंडिया की company है, Y limited अपनी US की associated enterprise है, और ये company, जब इस company को, जब sale करेंगे goods, तो naturally higher value पे sale करेंगे, क्या lower value पे, sale transaction, lower value पे, ये बोलते यार, इसने ये goods 2000 पर इंट पे बेचे, इसको कैस क्या 2000 पर इंट पे इसको परवडता यार, इसको तो 800 रुपे का material लगा, labor लगा, over rates लगा, तो अगर इसके इस goods की अगर calculate करने को जाओ, बोलते हैं आपको raw material कितना लगा, labor कितना है, over rates कितना है, total cost कितना है, इसके सबसे normal profit कितना आना चाहिए, और फिसकी selling price अना चाहिए, और लेसे वो selling price लेट से आपकी 3200 अना चाहिए, लेकिन आपने 2000 पर पे पेचा, तेरी cost के भी सिस्पे अगर चले जाए, नोबडी विल, इस नॉर्मल common sense चीज़ है, नोबडी शाल सेल, और नोबडी विल सेल, अट प्राइज, बिलो दो कॉस्ट अप्रोड़क्शन, आप कॉस्ट अप्रोड़क्शन से कम प्राइस पे कभी बेचोगे क्या, बेचोगे, बोलो नहीं बेचोगे, तक अब कि कॉस्ट ही अगर इस से जाह है और थोड़ास अ क्रॉपिट तो हर कोई कमाता है, वो भी अगर नॉर्मल अगर qya, तो फिर कितना सेलिंग प्रैस आंच चलेंगे ने कम प्राइस प्यों प्रिजीए जो डिफरेंस तीन अदार दो सो और से दो हजार तो बारा प्राइब का प्रॉफित बढ़ना चैए पर इनिट आट जीए किस ठीक है पुलिक है झाल जाते प्राइस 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 अलिएित भर्राइस प्रॉफित बड़ना चैए कर दो हो और से दो गला से घृत है झाल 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 अच्छी तरह से रिड करना पड़ेगा भी अल्टो लिमिटेड जर्मनी आपनी वहाँ झाल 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 झालो झालिम इंदा beta limited developed software's and does both outside and offside consultancy services, on-site and offside consultancy services for various customers software's के बारे में अगर बात की जाए जान दो तो आपके organization में आके वो आपे पुरा software बनाने का वो आपे सारा software बना के उसका testing करने का सारी चीज़ा वहीं पर करने के, so that is called as on-site implementation, on-site off-site मनलब software वाली कंपनी खुद के office में बैटके software बनाएगे, उसका testing वह करेंगे, सब कुछ trial run उदर ही करेगे और इधर direct implement करेगे so off-site and on-sell दोनों consultancy करती है beta limited during the year build auto limited Germany for a hundred man hours at the rate of 2000 per man hour beta limited ने auto limited को 100 hours की service दे, software implementation की the software implementation में let us say they are charging on the basis of number of hours worked, client को जनरे यह ऐसे ही करते है KPO's, BPO's और भूस सारी software companies अचार्च कार्च कार्च करती है पता है क्योंकि देखो क्योंकि कपनी का एक पर्टिकलर software बनाने का एक इस पर्टिकलर टाइप का और फिर्स ताइम अपन बना रहे है तो आपने पर पताने न सब्टेवर कंप्लीट करने को कितना टाइम लगेगा उसमें क्या का कॉम्प्लिकेशन आएंगे ट्रायल नेरर चलते रहता है इसलिक कंपनी मुस्ट अपड़ केसे में ऐसा होता है कंपनी उसको यह नहीं बोलती किया पाच लाग रुपे लगेंगे सॉप्ट यह के दस लाग रुपे लगेंगे इसे के समय कंपनी उस तरह से नहीं जाती है कंपनी सामने वाले को बोलती है कि भाई थाउजन पर आर हम चार्ज करेंगे पिर फाइट अजन रुपेश पर आर चार्ज करेंगे पिर तेरी को अगर दोसो आर्स लग गए तो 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 इन्ट फाइट पचास आर्स लगे तो तेरा जैसे भी लॉयर्स एले इसे लॉयर्स जो सुप्रिम कोड को बड़े-बड़े लॉयर्स है यह क्लाइंट को किस बेस तो तो टलो रामजेट मला निए अगर ऐसे जो लॉयर्स है गाड़ी में बैठे घर से उनका टाइम चलो कि यह गाड़ी में आपके लिए बैठा ना इस वहां से उसका टाइम चलो होता है और उसके बाद उसका होता है पर आर लेट से एक लाक रुपए दो लाक रुपए पर आर तो उसके साब से फिरो घर पे वापस लाके कितने गंटे में चोड़ा साड़ी तीन गंटे में चोड़ा तो थाड़ी तीन लाक रुपे लेते यह से अइक चल ओता है है 박and Tree Cash लटने के ऐस्यों यह स्कस часто किलंगा 10 लाग कुल दो कि अप्ट को तक एक राग क्रुपे पर गंटा फिर केश साल चले जितने भार भी हीरिंग्स होगी उतने मायर में आऊंगा गाड़ी में बैठंगा एक लाक रुपे लगेंगे यस आप बोले उसको गाड़ी लेके देने का सवाल नहीं है उसके नॉलेज का पैसा हो गाड़ी का पैसा दोड़ी देरियो तो यह लोग क्या करते आरली बेसिस पर चलते उसको प परेटमीर निसरी में ऑगलाप ने एक चीज की ऊंटिस की होगी वह वी टेपीन से बाइशी कोई सब्ड़ सब्संबर कपणि किसी कंपशनल ला है तो किसी सब्दमाः कंपई से आउटस आड इंडिया वे सब्संपर पर नाने के लिए चला जाता है एंसे मैने के अशल रा रहेंगे निकालती रहेंगे कंपनी को कन्वेस करते रहेंगे और बार में भोती हो गाया तब कंपनी बोलती जाएंगे निकलो भी लेकिन देखो दो तीन-दीन साल तेक इनके प्रोजेट चलते एक-एक प्रोजेट नॉर्मल सब्टेयर अगर इंपलीमेंट करने कर रहेगा बड़ी बड़ी कंपनीज में और यह सब्टेर कंपनीज जो इसको पर ट्राइल एरकरती रहे तिस आवन नहीं बोलते यह आरली वेसे भी चार्ज करते हैं वोड़े हमारे 200 एंपलोई ने हर एंपलोई ने 10 आर्स की साफ से 2000 गंटे इस महने का काम किया और एक एंपलोई का प ने जर्मानी को आपन को ने आब भी ता है राल तो ने जर्मानीए तो बीटा ने एल्टो जहर्मनी को सव मैना आर्स अडेयरे 2,000 पर माने आर रेट कोट किया तो तो स्तों ध्रीट ni लिगता है बताए कि या और तैस को दिया ना तो यह 2000 जो है न यह कम प्राइस पे है 2,000 रुपिस पर आर जो होगा न बिलिंग that is at less price ऐसे हमारा तरस अनुमान है 1,75,000 तो उसका direct and indirect को सिता हावर बिटा लिमिटेड बिल्सी लिमिटेड इंडिया at the rate of 3,000 पर मैन आर for the similar level of manpower earned and earned a gross profit of 50% on its cost बिटा लिमिटेड ने इंडिया की ही एक कंपनी को 3,000 पर आर चार्ज किया और अपनी एक को कितना चार्ज किया 2,000 पर आर that is apparent now similar work के लिए कि जो एको जो price code किये that is क्या है that is less that is underpriced right to 3,000 पर मैन आर code किये और आर प्रफित पचास्टा का कमाते है मनने पचास्टा के जनरल प्रफित यह कमाते ही है the transaction of beta limited with L2 limited and C limited are comparable subject to the fallen differences that is subject to fallen differences while beta limited derives technology support from L2 limited there is no such support from C limited लो रिती परशन भिट परशनियट साथ जानदू कोमले तीमलजी सपक्पर मिल्टा है और उसने को च्छायँ चाहता है, युक्त प्राइस का महीं किना अट तेखनलोजी सपकिप्रट काद चाहना है As alto-limited gives business in larger volumes, beta-limited offered alto-limited a quantity discount which may be valued at 10 percent of normal gross profit, kya bula? As alto-limited gives business in large volumes, as alto-limited gives business in large volumes, beta-limited offer to auto-limited a quantity discount which may be valued at 10% of normal gross profit. Aalto-limited जारा अपने को business देती यह, इसको से Aalto-limited को अपने discount दिया और discount का value 10% of the gross profit है, लिकिन यह C limited अपने को कोई quantity, जारा-जारा business ने देती सलिए अपने, उसको जारा price charge को कोई discount ने दिया, इन ना केस बृंटरीं सर्विसे डिया अल्टी लिमितेड के लिए कुछ रिस भी निये जनरली रिस जारा प्राइस चारज करते हैं और मार्केडिंग कॉस लगता है बाकी कंपनी स्केल इसलिए अपनी कंपनी अलड़े से उसकेली मार्केटिंग नहीं लगता इसलिए, इस्लीकुट ऑत watching that data. On the other hand in case of c limited beta limited has assumed all the risk anas cost associated with the marketing function whichcell be estimated at 10% of normal gross profit, beta limited offered, one month credit to auto limited, beta limited, auto limited ko, एक मैने का credit देती है, और फिर भी कम price पर good sell करती है, credit देके भी, बिल्टा credit देया तो जारा price लगना जाहिए ना, लेकिन credit देके कम price, the cost of providing such credit, may be valued at 3% of normal gross profit, no such credit is given to C limited, अब दान दो, अब नीचा वाल आइंसर मत देखो, और सोचो, आइंसर बन करो, फोल्ड करो पेज, तुम लोग चकने लोगो ना, तो तुम लोगो देखेगा चो, yes, अब दान दो, direct and indirect cost, आसे मैंने जीव मोगरे चालू किया है, इसलिए मैं फुल ब्रेक पास होगरे, दो, डाइ गंटे तक इतरो गुम रहे थे हम लोग, इसलिए भुल खाना खाकते, तो नीदारी मेरे, पंडे ये, डान्द बेटा, direct and indirect cost कितनी है, एक लाग पच्चेतर हजर, यह आपकी total cost है, और इसमें profit add करने का है, लेकिन profit का percentage नॉर्मली 50% है, अब रुको, लेकिन 50% add नहीं करने का, विए यह देर आपकी तो में डिफ्रेंसेस, आपकी लाएं, अल्टो, और, C limited से, अपका कितना percent profit generally कमाते हैं, similar लेकिन profit of 50%, C limited से अपकी 50% profit कमाते हैं, तो C limited से जो 50% profit कमाते हैं, 50% profit add मत करो direct, यह 50% profit जो है ना, इसके जो functional difference है, अगर उसी functional difference इस पर अगर C limited को अगर हमने सेल क्या होता, तो फिर profit का percentage जितना साइद हायर नहीं होता, तो फिर profit percentage पर अपने को जाने के है, क्याल सी भी ले लो, और जरूरत नहीं जान दो, point number one, while beta limited derives technology support, from all to limited, यह technology देती है, यह देती है क्या, तो यह अगर technology नहीं देती है, तो नाचरली से जाना profit लेंगे नहीं, तबको यह profit इसके functional difference पहले क्या आनेगा, और इनले लोगने बोला, यह technology support का जो value, वो 20% of normal gross profit है, 50 टक्यक का 20%, 50 into 20% बोलो, 50 to 20%, कितना, 10, yes 10%, तो indirectly इसको आपने जो charge किया, वो 10% profit जारा charge किया, अभी यह technology support दे रहा है, तो technology support दे के भी इसको जारा charge नहीं करना पड़ेगा, कमी charge करना पड़ेगा, अगर यह भी technology support अगर दे तो इसको भी कम चार्ज कर जाते है, तो यह profit higher है, तो इसको इसके functional, functions पे ले क्या आओ, इसके functional में technology support जाते, तो इसके support है तो फोड़ा सा आपका 10% हम कम करेंगे, 10% कैसे, 20% of gross profit, 50 का 20% is 10, उसके बार, number 2, यह आपको जो बुस जादा quantity में business देता, यह नहीं देता, अगर यह जादा quantity में देता, इसको यह यह ना होता, यह ना होता तो भी आम इसको price कम ही charge करते है, अब यह जादा business में देता आपको, तो इन लोग नों बोला, कि यह जो quantity discount का value जो 10% है, नार्मल ग्रास परफिट के, तो नार्मल ग्रास परफिट कितना आपका? 50%, 50% का 10%, मतलब 5% तो इसने जादा business नहीं दे आपने, इसलिए इसको 5% profit जादा है, इससे 5% profit कम लिया तो भी चलेगा, that is not a problem, उसके बाद, इन case of rendering services to all to limited, beta limited neither runs any risk, इसरो रिस्क ने, इसरो रिस्क है, अगर ये भी, जैसे इसरो रिस्क ने, अगर इसको भी रिस्क ना होता, तो नार्मल बिजनेस चीज़ है, अगर जिस पारटी से रिस्क ने होता, उसको अगं कम price चार्ज करते है, इन लोग ने बोला कि रिस्क का जो profit percentage जो ओ, 10% of normal gross profit, मतलब 50 का 10% मतलब 5% तो 5% हमने जारा charge किया, जो इधर नहीं चाहिए, बरबर है, आप simply यह सोचो, कि common sense है, normal business में भी ऐसा ही होता था, अगर इसने Technology होता इसको हम कम करते हैं, इसने अगर इस ने उतर इसको कम करते हैं, इसने जाला quantity दिया, इसको सब्चाहत करते हैं, तो हम जो भी सब कुछ युदर शुर्टिंट का प्राफिट लेख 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 ले废े लुके लेख लेकिया हो इलगर हर relevant अपेंट कांट में सदर कांटि वुके को खितन होना चीजि ST Olay तो इस क्रेडु यह एधर क्रेडिट नहीं है अगर क्रेडिट नहीं है जयान दो तो प्रैस कम होगी क्या इस timber हो तो यह कम को इसको credit दिये क्या चाहिए जारा चाहिए तो कितना percent बोल रहें 3 percent अब normal gross profit 50 का 3 percent मतलब 1.5 जारा चाहिए तिसलिए 1.5 percent अब यह 20- के आपने मतलब हो गया 30 plus 1.5 यह आपका real gross profit चाहिए पिर 175 plus 31.5 percent लेलो केटना अचाहिए अम्स लेंग प्राइज प्राइज 175 plus 31.5 percent 230 यह आपका चाहिए और कितने को बेचा माईने प्राइज के रियालिटी में 100 आस इंटू 2000 मतलब 2 लाइस को पेचा मैंने तो कितना अंटर वालेशन है 30,000 125 यह क्या होना चाहिए कितना है इंकरसे एंकरसे अंटर अंकरसे करते हैं 10,000 125 यह क्या है रिमाइए और केतने गपकर सूफ इंकरसे क्राइब करते हैं हो गया गया वैसे मत देखो अब देखो किस तरह से काल्कुलेशन क्या हुआ है साइड मिलिक दो, Profit Percentage of Uncontrolled Transaction Profit Percentage of Uncontrolled Transaction is to be adjusted, is to be adjusted as per the functional differences. is to be adjusted as per the what, functional is to be adjusted as per the functional differences, is to be adjusted as per the functional differences in controlled transaction. मोडिल है क्या आपके पास CW का होगा है? है कि किसी के पास? एक दो क्वेशन उसमें भी दिये हुआ है, जारा ने दो एक्वेशन दिये शाया है, हाई क्या? घर पे गया? बुसल लगा जा लगा दिये? मोडिल को खोल के देखा किया? यस अगर नहीं अगर नया नहीं आओगा तो वो पूरे प्राइस में बेचा जाजा है थाना, प्रेड पसंट, नया जे नो, ब्रावर नो, कोई है क्या माबाग, जो मोडिल को भी बेचता है मार्केट में, ने ना, पता चले एबीसे में लेके क्या मोडिल लेते क्या वाबा, ने ना, शुरू-शुरू में एबीसे में लोंको रिसेल वालों को पता ने रहेते कोंसे बुक पेच रहेते, वो ले लेते थे, वो बुक वाले रहेते, नुमको क्या पता रहेता, वो, आट देस आल पहले की बात है, इवन सिंगाने या सेकनेंड, टास का, एक असेस्मेंट एर कंप्लिट वनेख बात, वो बुक कोई से भी उस लेस हो जाता न, तो लोग उसको एबीसे में जाके बेचते थे, सारा उश्यू पेट वाले, ने कजवा पेटू, वाले, येस, ने अविदर, चाहि के दुकान चल्टर हिन तुमारे, जाहि के दुकान चल्टर हिन, वेरी गुड, 30 स्वार के बस्टन, गुड, 30,125, याड क्या क्या, राइ, लेलो, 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 लिखके दे रहाँ, A-B-C Limited purchases goods from P Limited of Pakistan from P Limited of from P limited of Pakistan at rupees 1000 per unit at rupees 1000 per unit at rupees 1000 per unit full stop ABC limited holds 26 percent shares in P limited ABC limited holds 26 percent shares in P limited full stop ABC limited also purchases similar goods from an unrelated party from an unrelated party Q limited from China at rupees 1200 at rupees 1200 at rupees 1200 are comparable subject to both the transactions are comparable subject to falling functional differences subject to falling functional differences number one delivery of goods from Pakistan from Pakistan is on FOB basis is on FOB free onboard is on FOB basis is FOB whereas purchases from China are on CIF basis are on CIF are on CIF cost insurance freight are on CIF basis freight and insurance cost can be taken as rupees 300 freight and insurance cost can be taken as rupees 300 our and that purchases from Pakistan are not backed by warranty प्रचसे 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 प्रचस और बैक्ट बाइ वार्टी उसके निचे लिख दो उसी लाइन में कॉस्ट अब वार्टी में भी टेकन आज रूपीस हंट्रेड बैक्मार निचेतर बैक्मार काझति अजने दुमेड़ा प्यसके लिख तह सक enfermed связ much in India in India amount of adjustment to be made in the profits of one ABC limited in India यूजिन कप मेथड़ ऐसे बोलू यूजिन कप मेथड़ कप आप मुझे बोलू एबीसी लिमिटेड है इसने पर्चेस किया पी लिमिटेड पाकिस्तान से और क्यों लिमिटेड कहां से इसने जो सेल किया रुपीज पर्चेस किरने से वन थाउदों पर इंडिन और इधर रुपीज पर आवर नए तुल्लीलो डाग्राम्पनो पर आवर नए ये लुपीज़ पाग्राम्पनो पर आवर नए प्रुपीज़ नए झाल झाल अब जान्दू, कहां से शाट करने का, अन्कंट्रोल ट्रांजेक्शिन को प्राइस से और इसके फंक्शनल डिफरेंसेस पे लेख्याने का लेलो, प्राइस चार्ज़्ट इन अन्कंट्रोल ट्रांजेक्शिन, अन्कंट्रोल ट्रांजेक्शिन में क्या रेट से पर्चेस किया, अन्कंट्रोल ट्रांजेक्शिन इसके निचे लिख दो, अब मुझे बोलो, रुको, यह क्या है, डिलिवरी कहां पर, पाकिस्तान पर, यह क्या है, इंडिया में लाके देरा डिलिवरी, तो इसने चार्ज किया इसलिए इसका ज्यादा है, इसने इंश्रांज परेट चार्ज नहीं किया, तो अगर यह प्राइस अगर इसके ही अगर बेस इस पी होती ही, मतलब जैसे डिलिवरी अगर आपको उदर से मिली होती ही, तो सिमिलर डिस्टंस ऐसे समझ लो, अगर यह भी अगर उसके जैसा यह उदर ही देती ही, तो प्राइस एक हजार दोसो का और कम होना चाहितना, यह लेस, प्रेटन इस्वरंस, नट चाहितना, इन केस अपर्चसेस प्रम पाकिस्तन, कितना? 300, उसके बाद, इधर वारंटी है, इसली इसका प्राइस आए, इधर वारंटी ने तो प्राइस कम होना चाहितना, लेस, वारंटी चार्जेस, 100, तो ले लो इसके नीचे, आम्स लेंद पर्चस प्राइस, कितने आम्स लेंद पर्चस प्राइस? यस, 800 यह क्या, और एक्टिल पर्चस प्राइस कितनी है? अब मेरे को बोलो क्या करने का? आम्स लेंद पर्चस प्राइस आट्स प्राइस हजार दिखाई, पर्चसेस मैने ज्याधा वेलिपी दिखाई, आपिस्टिस प्राइस कितने है एए आट सो तो मेरे आट सो अगर दिखा दो प्राफिट बढ़ेगा नविरा इन लोग ने कितने भी दिखाया हाजार पिटिकाए जाना वैल्ली पिदिका न त्रोग यह सब कुछ नहीं मिल्राद फिर भी आजार को परच्छस कर रहा है लेलो to increase in profit is equal to rupees 200, increasing profit is equal to rupees 200, चलेगा अब जान दो, when it comes to transfer pricing, इसमें क्या question to question सोचना पड़ता है और दिमाखशान तो ना वो जरुए उसके लिए अध्जेस्मेंट क्या करने का exactly, यह पंडित को पहले दें समझे इसने आइड ले स्क्यू करने का, नहीं समझाता ना, पंडित, मला तौन वर पड़तोगा, कुछ भी क्या रहे, उस दिन मेरे को पूल बोला ना तू, पीचा आयता ना वे रहे, तौन मैं उसको बलो, पंडित, तू आपस एक बार वर्चुल लेकर पूरा देख, सब समझेगा, देखा क्यों वर्चुल, नहीं देखा, समझ गा गर पे जाके, गायत्री मंत्र नहीं ह लुक्षिशन है उड़ा, यस, तो मैं तो मैं तेड़े profit, में तर्टाप्ड है, तर्टाहरे प्ड़ ना तुम लो, नहीं बढ़ते, कल मॉडिल लेका आँ थोड़ा, आँ, CS हाला कहें क्या मॉडिल, जरप इस ना पूछ रहा हूं मा, अब मेरे पता है तुम लोगे इधर ने लाए चलो काँ वालो हम लोगो ने इंटरनेशनल टैस्ट के बारे में बात कर आप्स लेंड प्राइस डेटर्माइन करने की तीन मेठ़ कमलीट कर लिया मतलब कब मेतर कॉमपर अन कॉंट्रोल प्राइस मेथर नुमबर तो रिचल प्राइस मेथर अबर की क्वास प्लस में और इंटर फोर profit split method number four is profit split method आप समझो आप चार फ्रेंड्स मिलके दिवाली के सिजन में आपने क्रैकर्स का बिजनेस की अफटा का पंद्रा दिन बिजनेस चला और उसके बाद उस बिजनेस से जो profit आया वो चार फ्रेंड्स जो है वो शेर कर रहे हैं वो चार फ्रेंड्स शेर कर रहे तो उसका शेर करने का basis जो है वो कुछ किस तरह से हो सकता है कि हर एक फ्रेंड्स ने किस तरह से कॉंट्रिबिशन के उसके बिजनेस पे वो profit भी शेर होना चाहिए किसी फ्रेंड्स ने 80% खुद का पैसा डाला था किसी फ्रेंड्स ने management खुद की रखी थी कोई लोग help कर रहे थे तो उसका relative contribution जो है उसके हिसाबसे वो profit split होना चाहिए ना चार फ्रेंड्स के बीच में है ऐसे होता है कि हमने लेट से profit split करते टाइम हमारा बेस होना चाहिए कि जिसने जितना contribution किया चाहिए वो in the form of management हो चाहिए in the form of finance हो तो उस profit में उस particular person का relative share जो है वो आपने निकालना चाहिए और उसके हिसाबसे उसका district होना चाहिए लेकिन जिस person ने जारा-जारा let's say efforts लिये जारा-जारा उसने contribution के यादा profit में हो रहे है और other capital में फिर भी उसको कम से कम अगर आपने profit दिये तो improper profit split होगा profit split जो है वो correct नहीं है अब इसको ही आप international transaction के बारे में let's apply करो international transaction में Indian company और दो-तिन foreign company मिला के ये international transaction let's say particular joint venture जैसे activity कर रहे है और जिसमें जो profit आ रहा है वो profit इस तरह से split किया जा रहा है जिस तरह से tax structure है ऐसी company जिस company का country में higher tax rate है तो उस company को ये लोग कम profit दिखा रहे तो उसके country में उसको कम income tax भरना पड़ा है और जिस company के country में lower tax rate और उदर क्या करेंगे higher profit divert करेंगे कोशिश करेंगे तो it is quite possible कि एक company है जिसने वो profit earn करने में ज्यादा से ज्यादा efforts लगाए in the form of finance, in the form of management, in the form of technology वो सब कुछ किसने लगाए एक let's say Indian company ले ले लगाए जारा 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 और उसके basis पे इंडियन company का उस particular business में 50 स्टक का contribution था, profit का 50 स्टक का किसको आना चारे इंडियन company को लेकिन इंडिया में income tax rate जारा होने के वज़े से उन लगोंने सिर्फ 20% इंडियन company को दिया, जो इंडियन government क्या बोल रही, इसका मतलब तो इंडिया में profit जो दिखा रहे हूं, इसलिए जो profit आप जो split करोगे, वो on the business of relative contributions made by company करना चाहिए, अगर 50 स्टक का contribution किया, तो 50 स्टक का profit भी इसको मिलना चाहिए और कोई दूसरी company जिसने सिर्फ 20 स्टक का contribution कि उसको तुम 50 स्टक का profit दे रहे हूं, क्यों, क्योंकि उसकी company के country में, income tax के rates कम है, तो अगर ऐसा करोगे, तो फिर transfer pricing वाले जो है ने picture में आ जाते है, यह बोल रहे हैं कि on the business of the relative contributions in the form of technology, in the form of finance, in the form of management done by the companies, their profit shall be splitted, उसको उतन profit विलना चाहिए, और अगर वो अगर in the form of contributions, अगर लेट से मेरे को 2000 करोड का profit आना चाहिए, और मेरे को 500 करोड का profit दिया, तो तेर 1000 करोड से मेरा profit यह, transfer pricing की प्रोजिन अप्लाई करके increase करते हैं, ठीक है, तो that is profit shall be splitted according to the relative contributions made by each company, तो लिख दो profit split method, separately, पास प्लस method होगा ना प्रोजिकल, रिजिस्टर मेरे लिखना, नोटस पे नहिया, profit split method, profit split method, अरुश के निचलिक दो, profit arising from an international transaction between the associated enterprises, profit arising in an international transaction between the associated enterprises, profit arising in an international transaction between the associated enterprises, checkout के plan, keyword navigator बार्फेर्टीर नफ्वे मेरे थी अछीन फौर्स toॉ, trycker थीजिकर थार्प भीज़ीघ, रिचिज़़ तो चार्प थीज़विकर थाउर्पीघकर साल बाड ह Aaación, kag Sc बति फुज़ कर फिज़श बोपरे और किज़ खेड according to the relevant contributions made by each company in earning such profit, made by each company in earning such profit, profit split method which may be applicable may mainly in international transactions involving transfer of unique intangibles or in multiple international transactions which are so interrelated that they cannot be evaluated separately for the purpose of determining the price of any one transaction by which the combined net profit of the associated enterprise arising from international transaction in which they are engaged to determine. The relative contributions may be made by each of the associated enterprise earning such to the earning of such combined net profit is evaluated on the basis of functions performed, assets employed, ought to be employed and risk assumed by each enterprise and on the basis of reliable external market data which indicates how such contributions would be evaluated by by the unrelated enterprise performing comparable functions in the similar circumstances. The combined net profit is then split among the enterprises in proportion of the relative contribution ES and S counter length row. The combined net profit is then split into the associated enterprises in proportion of their relative contributions as evaluated under sub class 3. The profit does a portion to the assets taken into account to arrive at the arms length price in relation to the international transaction. horizon vegan वाल श Congress पुस्छरihat इंडिया, ZMC किदर की हैं, Singapur की है, और M.co Limited किदर की इंडिया की है, कितना परसें प्रॉफिट, कितना परसेंट शेर होल्डिंगे, एक दुसरे में 27 तक का, वनलब असफेंट एंटर्पाइज है क्या, फर्दर क्रेश लिम्टेट इंडिया होल्ड्स 32 परसेंट शेर हैं, तो, associated enterprise है, develop the software, and does both on-site and off-site consultancy, अब जानदो, तीन companies है, कौन कौन सी, बुलिये, ZMC, और US वाली कौन सी है, Crest, Crest Limited, यह USA की है, यह, Singapore की है, और आपन कौन है, Amco Limited, अब यह क्या बोल रहा है, Crest Limited India, Crest Limited USA, received an order from the Trim, Trim Limited USA, for developing the software products, अब जानदो, यह Crest Limited जो नए USA वाली, इसको एक order मिला, उसकी USA की ही एक clients है, की software develop कौन, in order to execute the same, ZMC technology Singapore, Crest Limited USA, and AMC Limited India, have contributed internally to the development of the software, अब जानदो, यह Crest Limited को order मिला है, software बनाने का, Crest Limited बोला, की Amco Limited, ZMC और Crest, अपन तीनो मिला के क्या करते है, वो order execute करते है, software बना के देते समने होले को, तो तीनो लोग काम करने होले उसकी उपर, finally, deliver the product through Trim Limited, and receives consideration of $50, कितना consideration मिला, customer से? पच्चा सार डॉलर मिला, येस, अब धान दो, Crest Limited USA, intern page to ZMC Technology, Singapore, ये Crest Limited ने क्या किया, ZMC Limited, Singapore and AMCO Limited India, Crest Limited USA, intern page to ZMC Limited, Singapore and AMCO Limited India, कर दो को स्थाकर अबेगा, incurड़ टोटल कॉस्ट, क्याट प्रेंट, से तस्मा कुच्च, सेंटेस थोड़ा से अच्छी तरह से उपकरेट कर लो यह ठी के पच्छास आड डॉलर्स मिले ग्रेस लिमिटेड यूसा इंटन पेस्ट टु जेडेंसी टेकनोजी सिंगपोर आने आमको लिमिटेड इंडिया यह इंकर्ड टोटल कॉस आफ है न वह आप तक कट करो इंकर्ड टोटल कॉस आफ कौन से इसमें थर्ड पैरेग्राफ में अब सेंटेस कुछ ती इस तरह से रेस लिमिटेड यूसा इंटन पेस्टु जेडेंसी टेकनोजी कितना जेडेंसी को कितना दिया यह 50 सरकार डिस्यूशन देखो 10 अरफ डॉल्र इसको दिये 12 अरफ डॉल्र किसको दिये येस इसको मलद 10 अरफ बार आव गया मतलब कितना वागा 22 और 28 ताजन डॉल्र किसने रखें खुदने रखें होगे न येस ये लोगने क्या दिये देखो Grace Limited USA in turn pays to ZMC technology the $12,000 and $12,000 and $12,000 respectively and keeps the balance with itself in the entire transaction in the entire transaction of profit of $10,000 is earned, AMCO limited incurred or total cost of $9,500 is existing its function relating to the above project, total cost कितना लगा? entire transaction में जान दो profit कितना आया? $10,000, AMCO limited को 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 स्वेतना लगा? $9,500 on the basis of the functions for country का assume and the assets in world the relative contribution may be taken as 50%, 20%, 30% for AMCO limited ZMC technology Singapore and Chris limited USA अब यह लोग क्या बलुरते है? on the basis of functions perform and risk assume and assets employed the relative contribution may be taken at below 50%, 20% and 30% अब इन लोगों ने क्या किया इसमें ने कोशिशिस करो in the entire transaction $10,000 का profit earned किया अब यहां पर देखा जाए पहले आप सोचो, वो सब कुछ दिया है वहां पर total selling price of international transaction कितनी है? is it dollar 50,000? yes और आप मुझे बोलो in the entire transaction $10,000 का profit is earned और क्या हूं? total cost कितनी है? obviously dollar 40,000 होगा in the entire transaction of profit of 10,000 dollars is earned profit 10,000 dollars का अब इन लोग ने क्या बोला? cost incurred अपन सिप इंडियन कंपनी के बारे में देखेंगे by amco limited amco limited इन ने कितना cost incur किया? 9,500 dollars अगर मैं बोलू अगर 40,000 dollar का total cost है जिसके उपर 10,000 dollar का profit आया तो profit to be transferred to amco limited कितना होना चिए? 10,000 dollar का इन लोग ने profit कमाया total cost इन की 40,000 dollar है तो 9,500 dollars की पर का profit कितना? बोलो 10,000 dollars इन्टो 9,500 dollars जिए बाए 40,000 dollars 2,3,7,5 dollars का profit किसको आना चाहिए था? amco limited को ठीक है अब देखो जिसके लूग जुप को झाल तो 10-100 dollars का क्या है 10-100 dollars का क्या है इनलों का total profit है अब इन वोगोगोंना question में पास इंकड के बाद भी, on the basis of the functions of a risk assumed and assets employed, इनका relative contribution बोला है, Amco Ltd का 50 चक का, ZMC का कितना, 20% and Singapore का कितना है, 30%, यह बोला है, therefore, on the basis of relative contributions, given, profit to be distributed, अगर तू अगर मैं बोला है, Amco Ltd, उसके बाद, तू ZMC and to Grace Limited, 10,000 दोलर का profit है, इसमें से 50% बोला है, मतलब, 5,000 दोलर, उसके बाद, 10,000 दोलर का 20% मतलब, 2000 दोलर, और Grace Limited का कितना, 10,000 दोलर का 30% मतलब, 3000 दोलर, यह इनका profit आना चाहिए था, अब देखो, अब देखिए, अब अब को लिमिटेड, अब को लिमिटेड को, कितना रिविन्य दिया है इन लोगों ने, 12,000 दोलर का, अब अगर मैं बोलू, 12,000 दोलर का लिए था, अब अब को लिमिटेड कोस, अब को लिमिटेड कोस कितना है, 9,000 दोलर का कोस इंकर किया ने, 9,000 पासरो दोलर का, अगर 9,000 पासरो दोलर का कोस, प्लस profit, 5,000 दोलर, ऐसे मिला के, अगर 10,000 दोलर का, अगर मैं टोटल प्रोफिट कमा रहा हूँ, तो 10,000 दोलर का जो profit है, वो profit इस तरह से split होना चाहिए, अब profit is over and above the cost, अगर 9,500 दोलर का मेरा cost है, और 5,000 दोलर का profit है, तो 14,500 दोलर किसको मिलने चाहिए, arms length revenue, of कुन M.co Limited, इस M.co Limited को 12,000 दोलर दिया, less, actual revenue transferred, कितना? 12,000 दोलर से, तो 2,500 दोलर से क्या है, increasing profit, तो step समझो पहले, जान दो, international transaction जो हो रहा है, उस international transaction में, जो total profit है, वो पहले निकालो, तोल, total profit जो है, वो total profit, distribute किस ratio में करने का वो ratio दिया है, बोले है, ये total profit, इस ratio में जाना चाहिए, बहुत है, एमको लिमिटेड को 5000 दोलर का profit जाना चाहिए, जेड़ी सी लिमिटेड को 2000 दोलर का, और क्रेश लिमिट को 3000 दोलर का, अब simple case है, आप order waste भी देखो न, क्याल सी है क्या, एमको लिमिटेड को 12,000 दोलर हमने दिया, 12,000 दोलर का revenue दिया इसने, इसके लिए cost कितने लगी है, 12,000 माइनस 9,500, कितना होदा profit, 2000 दोलर पस्तो दिख रहा है, अगर ये एमको लिमिटेड को 12,000 का अगर sales, अगर consideration मिला, और इसने अगर PNKDP को 9,500 का अगर इन लोगने, पास जाल तो इसका 2000 दोलर पस्तो दिखेगा, रेविन्यू, 14,500 का रेविन्यू होना चीए, लेकिन हाई कितना रेविन्यू से 12,000, रेविन्यू के सथ कंप्र को 2000 दोलर पस्तो बढ़ना चीए, समयने कोशिश को रहो, दो तरीके वापस, अगर 9,500 दोलर का cost लगा, और 12,000 अगर इन लोगने दिया, तो मतलब 50000 का इन लोगने क्या दिया, 50000 का इन लोगने क्या दिया, प्रोफिट दिया, लेकिन प्रोफिट इसके विशिश पे 5000 दॉलर का राचीए, तो 2500 दोलर से प्रोफिट बढ़ना चीए, वे टू, मुझा झाल सेम कॉंसेप्ट का आप बोल सकते हो, प्रोफिट तो बी गिवन तो अमको लिमिटेड, बाकी का नहीं लेनेक आपने को, तस हाजार दोलर का 50 परसेंट इकोल तो 5000 दॉलर, प्रोफिट शोन बाई, अमको लिमिटेड, उसका रिवीन डॉलर बाईजर, माइनेस डॉलर नॉजर पास्व, तो 2500 डॉलर का उसने रिवीन दिखा है, तो, इंक्रीजिंग प्रोफिट रिकॉइड कितना है, 2000 पास्व लोगा, और, ये तो अल्रेट दिया हुआ है, वो लिख के रोख, ये अल्रेट आपको दिया हुआ है, कौन सा, इस, इस इप आप ये लिखो, ये सेकंड बे है, शॉटकट मार सकते हैं, वो चाहिए मेरे को सिर्थ, जाहिए मेरे को सिर्थ, को सिर दी में, भे वाँ मार सकते हैं, जर नह खुआ हैं, आपको दिया हुआ है, झाले चे मेरे को ऊत्त्रण्यों मेरे, झाल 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 तो झाल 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 झाल